इस वक्त की बड़ी खबर ट्रम्प की जीत के बाद रूस की तरफ से आधिकारिक बयान जारी किया गया है ट्रम्प को बधाई देने का फिलाल कोई एरादा नहीं है ये बड़ा बयान जारी किया गया है रूस की तरफ से इस वक्त की बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं तो ट्रम्प की जीत के बाद एक तरफ तो बधाई देने वालों का भी जो है वो सलसला शुरू हो चुका है तो दूसरे तरफ कहा गया है कि पुतिन ट्रम्प को बधाई देंगे इसकी जानकारी नहीं है क्रेमिलन की तरफ से नीती और नियत देखकर बधाई देंगे रूस ने बधाई देने को लेकर ये अपना रुक्स फष्ट करते हुए कहा है अमेरिका प्रत्यक्ष रूप से रूस के खलाफ युद्ध में है और इसी को लेकर उन्होंने कहा कि अभी हम इंतजार करेंगे और उसके बाद इस पर फैसला लिया जाएगा और चलिए इसी से चर्चा की शुरुवात भी कर लेते हैं और वीना सीक्री जी सबसे पहले मैं आपके पास आऊंगी अब रूस का जो ये रुख है एक तरफ तो बधाईयां दी जा रहे हैं ट्रम्प जिस तरीके से इतिहास रज रहे हैं एक बड़ी जीत दर्ज कर रहे हैं पहुमत के आंकड़े को क्रॉस कर चुके है इस बीच रूस का ये बयान किस तरह से देखा जाए से अब बयान सही है क्योंकि उन्होंने वो जानते हैं कि प्रेजड़ेंट ट्रॉम्प ने इलेक्शन के मोग दारान में कहा है कि वो जो उक्राइन और रूस का ओंफिक्ट एँ उसका रुख हात्मा करेंगे उन्होंने ये आश्वासन दिया है कि वो खतम करेंगे तो इस तरीक से हम जानते हैं कि प्रेजड़ेंट ट्रॉम्प और प्रेजड़ेंट पूतिन के पहले अच्छे विष्टे थे और अच्छी सम्झोता थे उनमें लेकिन इस वक्त जो है वेस्ट की तरफ से अमेरिका, यॉरप, नेटो सब की तरफ से उक्राइन की पूरी तो जब तक प्रेजड़ेंट पूतिन को ये आश्वासर में मिलता कि ये सब कीज़ेंगी या खास्म हो जाएंगी जब तक प्रेजड़ेंट की तरफ से कोई भी बयान नहीं आता तो उन्होंने कहा है कि हम तुप रहेंगे, वो कुछ ने कहेंगे ना तो इदर इस तरफ कह प्रेजड़ेंट पूतिन ने पहले कहा है कि वो युद के खात्मा करने के लिए तयार है वो डिप्लोमाइलिक डालॉग में पार्ट्पेज करने के लिए तयार हैं तो उमीद है कि प्रेजड़ेंट ट्रंप के तरफ से कुछ बयान आएगा और ये बात जो है आगे चलेग डालॉग और डिप्लोमसी की तरफ में और हमारे प्रदान मंति जी मोदी जी कहीं बार प्रेजड़ेंट पूतिन से मिले हैं उनसे बातचीत कर चुके हैं प्रेजड़ेंट ट्रंप और प्राइमिनिस्टर मोदी के अच्छे रिष्टे अच्छा समझाता है तो उमीद तो है कि प्रेजड़ेंट ट्रंप का जो एलेक्शिन प्रमिस था वो पूरा किया जाएगा चीक है आशिश इस पर मैं आपसे भी बात करूंगी क्योंकि इस तरह से रूस का सपष्ट तौर पर ये कह देना कि प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से जो भूमिका अमेरिका की रही है आप वो ये क्या रहें कि हम बधाई देने में थोड़ा समय लेंगे इसे इस मौझूदा समय में किस तरीके से देखा जाए क्योंकि अमेरिका के प्रेजिडेंट तो अब ट्रंप हो ही गये हैं तेकि मुझे लगता है वो सिर्फ आश्वासन भर का इंतजार कर रहे ह रशियन प्रेजिडेंट पूतिन भी देखे आगे चलके ट्रंप के अब राश्पती बन जाने के बाद चाइना अल्टिमेटली आइसोलेट होगा रश्या यूक्रेइन जो वार है इसमें वेस्ट का पुजिशन हम जानते हैं डॉनल्ड ट्रंप की तरफ से आश्वासन एक मिल जाएगा मैं आपको एक बड़ी अंदर की बात बता दू किसी साल मार्च के मैने में पीस डील साइन होने वाली थी यूक्रेइन और रशा के बीच में लेकिन उस समय यूनाइटिट किंग्डम के प्राइम मिनिस्टर ने उनको फोन करके जलिंस्की को कहा कि आप ऐसा न अब नहीं है जबकि ये थमता हुआ नजर आएगा और जैसा मैंने आप से का शिरीन अल्टीमेटली चाइना विल गेट आइसोलेटेड जो कि इंडिया के लिए भी एक बड़ा अड्वांटेजियस पोजिशन होगा ऐसे वक्त पर जब हम लाइन ऑफ एक्चुल कंट्रोल क को भी वहाँ पर डिस्प्यूट को भी चाइना के साथ सुलजा लिये हैं और अगर ग्लोबली इकठा हो करके चाइना को आइसोलेट करने में फर्दर आउन काम्याब होते हैं तो वह हमारे लिए भी अच्छा होने वाला और मैं फिर से रिपीट कर दूँ कि ठीक है अभी व नज़र हमारी उस पर भी रहेगी